हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल नेहा जायर वेदिक टिप्स आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंफर्मेटिव और इश्पुन होने वाली है क्योंकि इस वीडियो मैं आपको बताने वाली हूँ मेथी दाने के अद्बुत फायदे के बारे में जी से सुनकर आप बिल्कुल ही हैरान रहा जाएंगे कि मेथी दाने के इतने सारे बेनिफिट्स होते हैं इसके पानी पीने से इतने सारे बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे कि अगर एक महीना तक मेथी दाने का पानी पी लेते हैं तो आपके सरी के अने को सारी बीमारी आप बिल बात नहीं करेंगे हम बात करेंगे मेथी के बीज के फायदे के बारे में जो की स्वाद में कड़वा होता है लेकिन स्वास के लिए कापी फायदे मंद होता है और मेथी एक ऐसा मसाला है जो कि असधिये गूरों से भरपूर होता है और असधिये में हम इसका ज्यातर परयोग करते हैं आयरवेदिक दवाईयों में इसका ज्यादा इस्तिमाल किया जाता है तो कि इसमें भरपूर मातरा में आयरेन, कैल्सियम, फॉस्फोरस, टोटीन और बिटामीन होता है इतने असधियों होने के वज़े से इतने पोसक तत्वों से भरपूर होने के वज़े से या आपके सरी के कई रोगों का इलाज करने में काफी कारगर होता है और यहीं वजह है कि इसका सेवन जो है लोग बहुत जादा परयों करते हैं अब खुद को सब दोड़ा बिदियो को थोड़ा नहीं कीजिएगा वीडियो के इन तक हमारे साथ जूड़े रहिएगा और वीडियो में आगे बढ़ने से पाले आप से चोटी स्रिक्वेस्ट है कि अगर आपको थोड़ी बीडियो को लाइक सीएगा और हमारे चनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेज करके अल अप्सन पर जरू क्लिक कर लीजेगा ताकि हमारे आने वाले वीडियों का नोटिफिकेशन साब को मिलता रहा है तो चलिए हम बात करते हैं मेथी दाने के फर्ष्ट बेनिफीट के बारे में तो मेथी दाने का पहला फायदा है फ्रेंड्स की आपके पाचन क्रिया को बेहतर बनाने में मेथी दाना जो है काफी फायदेमंद होता है जिन लोगों को अपच की समस्या होती है कब्ज की परिसा बनेगी क्योंकि प्रेइन्ट से मेथि में मौझूद पाचंग एंजाइम अगनासे को अधिक रियासील बना देते हैं इसे पाचंग क्या अच्छी होती है इसलिए अगर आप मेथि का पर्योग करते हैं तो आपका पाचंग सक्ति बिल्कुल ही सही रहेगा पाचंग क्रिया में दया खंट करता है और साथी साथ काभ्ष की समस्या को दूर करता है क्योंकि में फाइवर काफी मात्रा में होता है ऑग अगर आपके पेunda में हमेशा डर्म गया 민주 रखेख हैं तो आप खाना खाने के वाद बाद मेधी दहनी के पाड़ा का प्रयोंग प्रेके अबेगे तो इससे आपको gas usability की समझे से छुटकारा मिलेगा, मेधि दानी का पानी का सेवन करना चाहिए, इसके लिए आपको रात कोई एक चमश मेधि दानी को एक गलस पानी में भिगो کर रखते हैं, सुबा में उस पानी को छान कर उस पानी को खाली पेट आपको पीना है साथ में मेती दानी को भी चबा चबा कर खा लेना है प्रेट मेती दाने के पानी पीने से आपका मेटाबली जब बढ़ता है ठीक रहता है जिसके वज़े से आपका मोटापा जो है वजन जो है बहुत ही तेजी से कम होने लगता है और मेती में भरपूर मातरम फाइबर होता है जिसे खाने से आपका पेट भरा भरा लगता है और पानी का परियोग करते हैं तो इसके अगर आप लगतार इस तरीके से मेथी दानी के पानी का परियोग करते हैं तो आपके सरी में HDL यानि की अच्छा कोलेश्टर बढ़ने लगेगा जो कि आपके सरी के लिए काफी फायदेमंद होता है और कोलेश्टर लेवल को नियंतित रखता है जिसके वज़से आपका हाट आपका हीदा जो है स्वासरा आता है इसका फोर्थ मैंनी फीट है कि को कंट्रोल करने में को बढ़ने नहीं देता है और बलड में मुझूद ग्लूकोज लेबल को हमेशा कंट्रोल में रखता है कम करता है अगर आप मेथी दाने का परियोग करते हैं तो इस तरीके से अगर डाइटीज के मरीज है तो आप मेथी दाने का परियोग कीजिए आपको 100% फायदा गुटनों के लिए जो मेंति दाना है काफी फादमन्द होता है क्योंकि आगर आपके जुआइंट गुटनों में कमर में यह पिसरी में हमेस्थ बना रहता है खास काइब के गुटनों में दर्थी समस्या है तो मेथी दाना राम बार जो कमजूर पढ़ जाती है कलसे में काफी मातरम पाया जाता है तो इसके सेवन से अपकी हड़िया काफी मजबूत बंती है जिसके होसले से अपके घुटनों में जो दर्ट की समझाया है बिलकुल ही खतम हो जाती है तो घुटने की दर्द की समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप मेथी दाने को बिल्कुल बारिक पाडर बना लीजिए और इसे इस पाडर को दीन में दो बार गरम पानी के साथ इसका परयोग कीजिए इससे आपके घुटने की दर्द की समस्या बिल्कुल खतम हो जाएग तो इसके लिए आप मेथी दाने को गरम पानी के साथ पेश्ट बनाकर घूटने पर लगाते हैं तो इससे भी आपके घूटने का दर्द बिल्कूल ही खतम हो जाता है, काफी रहात मिलती है, घुटने की दर्द मेधी दाने का गर अगर पेश्ट लगाते है तो और इस तरीके हीदे मजबूत बनता है या और इसके सेवन से रख संचार भी अच्छे तरीके से होता है जो कि आपके हार्ट के लिए काफी अच्छा होता है और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि अगर आपके सरी में बैट कोलेस्ट्रोल यान की खराब कोलेस्ट्रोल की मातरा हमने रख सकते हैं तो हाट ने के चांसेंस बढ़ है तो अगर निकल जाते हैं और अज़ा ही ध सछित रहें गहीं के लिए भी हाफी फायदेवन्द होता है है इसका 10 मैंने का लिए बीकाफी प्हामत होता हैं यह जूपी स्वेद्ध इसका पानी पीए। इसमें जो एंक्स्धियंट गूर होते हैं जो कि केड़ने के लिए काफी अच्छा होता है। मेथी दानी का परियुक हो अधह कारता है एक थे नीकर आप चैन्स जे बचाएओ करने में मेथी दाना काफी है काफी मदद करता है क्योंकि मेथी में डियोस जेनी म darmah जिसके करान या आतों के cancer से बचाओ करता है और अगर आप मेती दाने का पानी और साथ में मेती दाने का सेवन नियमी ग्रूप से करते हैं तो आतों की cancer की समस्या कभी आपको नहीं होती है और cancer उत्पन करने वाले जिवानों कभी नाज करता है मेती दाने का अगर आप कि मेति जाने का प्रयोग के आपके जहरें Well that लिटमिंशी रूग जाता है तो इसकी तरीकर करणा एक Tतो आप मेनि पानिद्र हो प्रयों करें जिसा चाहर को अंधर से पुंसर लेगा और इसके आप मेथी दाने का रात भर के लिए भीगो कर रख देना है सुबा में इस मेथी दाने को पीस कर और इसे आपको अपने बालों की जड़ो में लगाना है और बालों के उपर भी लगाना है आप चाहें तो इसके पेश्ट में आप एलोएरा जेल भी एड़ कर सकते हैं इससे भी आपको काफी तो इस तरीके से आप मेथी दाने का परियोग करके आप अपने बालों को हेल्दी रख सकते हैं इसका तेन्थ और लाश्ट बेनिफित है कि सर्दी खांसी की जुकाम की समस्या को भी दूर करने में में मेथी दाना काफी फैदेमंद होता है क्योंकि मेथी दाना में एक पानी कांप करते हैं जैसे की माफ चुरु पानी का प्रयक्ता आप शैचरना का और को शुक्त करना बक्रीच फैदे खांसी sicरात रिट्री फैड़ थाई है उन सब बीमारी से आपको छुटकार मिलेगा इसके पानी पीने से आपको बहुत सारे बेंफिट्स देखने को मिलेंगे तो आप जरू ट्राइब कीजेगा आपको 100% इसका फायदा मिलेगा फ्रेंड्स तो आई होप कि आपको हमारी वीडियो काफी यूश्पूल लगी मिलते अपने नेक्ट वीडियो में ऐसे इंफर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्य बात